सुप्रभात प्यारे साथियों, कैसे हो? मैं कविता श्योराण, हिंदी व्याख्याता, आपके अपने YouTube channel K.V की कलम पर आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। साथियों, जीवन के मझधार में पार वही पाएगा, जो खुद पर काम करेगा वही कामयाब कहलाएगा। जी हाँ साथियों, आज हम बात कर रहे हैं कि जब हम असफल हो जाते हैं, जैसा कि अभी जो साथी पिछली भर्तियों में किसी कारणवश रह गए हैं उनको देख लो, या फिर जो नए हैं स्टूडेंट जो इस बार ही तैयारी करेंगे वो सभी आजकल जैसे यूट्यूब पर एक दौर सा चल पड़ा है कि सभी सफल अभ्यर्थियों के इंटरव्यू प्रकाशित कर रहे हैं। और साथियों, उसमें देखकर सब यही सोचते हैं कि ये कामयाब हुआ है, सभी उसको सुनना पसंद करते हैं कि कैसे कामयाब हुआ है। लेकिन साथियों, आप जब उसको सुनेंगे तो आप अपने जो रह गए हैं साथी, वो आप अपनी जो गलती है वो मानने की बजाय आप जो लगे हैं उनका इंटरव्यू सुनकर आप ये सोचोगे कि या आपके, आपका मन जो है वो बहाने खोजेगा, यानी कारण खोजेगा कि आप असफल क्यों हो गए और उससे आप संतुष्ट हो जाओगे। वो या तो ये कहेगा कि इस बार प्रश्न पत्र सरल आया था इसलिए लग गए ये, या फिर कोई जैसे S C S T category से था इसलिए लग गया ये। जबकि आपका मन ये कभी नहीं मानेगा कि मेरी मेहनत में कहीं ना कहीं कमी रह गई है इसलिए मैं रह गया और ये लग गए। तो साथियों, अपनी कमी को स्वीकार करना सीखिए। ये मानव की प्रकृति है और ये मनुष्य का मन है साथियों, ये हमेशा कारण खोजता है। अगर अपनी कोई गलती है तो उसके पीछे ये ऐसे कारण निकाल के लाएगा कि अब हम अपने आप संतुष्ट हो जाते हैं कि हाँ ये ये रहा है इसलिए हम असफल हो गए। लेकिन साथियों, जैसे मैं भी ऐसे ही करती थी 2018 में जब मैं रह गई थी रीट में, तो मैं ये सोचती थी कि जो मेरे साथ की लड़कियाँ लगी हैं सेम नंबर आने के बाद, वो ओबीसी कैटेगरी से इसलिए लग गई या फिर उनके बीए में नंबर अधिक थे इसलिए लग गई। लेकिन साथियों, ये कभी नहीं सोचा कि अगर मैं थोड़ी सी और मेहनत करती और ज़्यादा अपने आप को तपाती तो शायद मैं भी लग जाती। तो साथियों, ये मानव की प्रकृति है, लेकिन आपको इससे बाहर निकलना होगा तभी आप सफल हो पाएंगे। खुद पर काम करना शुरू कीजिए साथियों। हाँ, आप प्रेरणा लीजिए, वीडियो देखिए, लेकिन आप सिर्फ इतना देखिए कि वो लोग सफल हुए हैं, कैसे हुए हैं, उन्होंने कैसे कितनी कितनी मेहनत की है। साथियों, अब आप जितने वीडियो देखोगे, जैसे कि संसार में कोई भी मनुष्य एक जैसा नहीं है, सभी अलग-अलग हैं, तो साथियों पढ़ने का तरीका भी सबका अलग-अलग है। अब आप दस वीडियो सुनोगे तो दस में सभी अलग-अलग तरीका बताएंगे, तो आप उनके तरीके पर ना जाएं। आप तरीका और अपने जो पढ़ने का जो टाइम टेबल है वो आप अपने हिसाब से बनाएं साथियों। किसी दूसरे के टाइम टेबल से और किसी दूसरे के हिसाब से आप तैयारी नहीं कर पाओगे। आपकी परिस्थितियों पर निर्भर करता है कि आप कब पढ़ पाओगे, लेकिन हाँ, आप उनसे प्रेरणा ज़रूर लीजिए साथियों। जब लोग सफल हो जाते हैं ना, तो उसके पीछे का संघर्ष कोई नहीं देखता और एक दिन में सफल कोई नहीं होता साथियों, बहुत समय लगता है और व्याख्याता के पद तक पहुँचने के लिए तो बहुत लंबा संघर्ष करना पड़ता है, तब जाकर सफल हो पाते हैं। लेकिन उनके पीछे का संघर्ष कोई नहीं देखता साथियों। और अगर आप रह जाते हैं, चाहे आप पॉइंट एक से ही रह गए हों, तो आपको कोई नहीं पूछता कि कैसे आप यहाँ तक तो पहुँचे, कोई ना इतने से रह गए, कोई नहीं पूछेगा साथियों। रह गया वो रह ही गया, और जो लग गया वो चाहे उसके आपके पॉइंट एक ही आपसे ज़्यादा हो, लग गया सब उसको ही पूछते हैं। तो साथियों, दुनिया परिणाम देखती है, पीछे का संघर्ष कोई नहीं देखता। भीड़ उसी के पास इकट्ठी होती है जो सफल होता है। तो साथियों, आपको सफलता के लिए खुद पर काम करना पड़ेगा। खुद पर काम कीजिए, इधर उधर की बातों से ध्यान हटाकर और पूरा अपने पास जो जितना भी आपके पास मैटर है उस पर विश्वास कीजिए साथियों। अलग अलग बुक आप नहीं ला पाओगे, जब आप वीडियो सुनोगे तो कोई कोई अभ्यर्थी कहेगा मैंने ये बुक पढ़ी थी, तो आप सोचोगे इस बुक से सफलता मिलती है। साथियों, बुक सारी एक जैसी सी होती हैं, थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। अस्सी प्रतिशत मैटर लगभग सभी बुकों में मिल जाता है और अस्सी प्रतिशत कभी मेरिट नहीं जाती साथियों। आपके पास तो जो किताब है उसी को आप बार बार पढ़िए। आप अलग अलग अभ्यर्थियों के कहने से आप पांच किताब लेकर आएंगे, उसकी बजाय एक किताब को ही आप पांच बार पढ़िए तो आराम से सफल हो जाएंगे। लेकिन सबसे पहले साथियों, अपनी गलती को स्वीकार करना ज़रूरी है। अपनी गलती को मानना सीखिए, क्योंकि अपनी गलती को मानने वाला ही सबसे बड़ा साहसी व्यक्ति होता है। और जिस दिन आप अपनी गलती को स्वीकार करना सीख जाओगे, उस दिन साथियों सफल भी हो जाओगे। तो आप प्रेरणा ज़रूर लें लोगों से कि ये सफल हुआ है, यहाँ तक पहुँचा है। सिर्फ इतनी प्रेरणा ही लें, उसके पीछे के कारण ना खोजें कि ये सफल कैसे हुआ है। उसके पीछे के नेगेटिव पॉइंटों को बिल्कुल खोजने की कोशिश ना करें, क्योंकि वो सफल हो गया है, चाहे कैसे भी हुआ हो, आज वो दुनिया के सामने सफल अभ्यर्थी के रूप में खड़ा है और आपको भी उसके बराबर खड़ा होना है। तो साथियों, ये होता ही है, इसलिए आप अपने मन को सांत्वना देने के लिए बेशक ये कह दें कि ये कारण रहा है जिससे मैं असफल हो गया, लेकिन आपको स्वीकार करना पड़ेगा, ये मानना पड़ेगा कि हाँ, मैं वो मुझे और मेहनत करने की आवश्यकता है। और जो नए अभ्यर्थी हैं वो ये भी बिल्कुल ना सोचें कि आप मोटिवेशनल वीडियो सुनकर एक ही बार में लग जाएंगे। साथियों, होते हैं बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे जो एक पहले ही चांस में लग जाते हैं, लेकिन उनके पीछे भी बहुत अधिक मेहनत होती है, उनकी लंबी तैयारी होती है साथियों। इसलिए पहले प्रयास में लगना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसके लिए आपको उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी साथियों। इसलिए आप चाहे सुबह पढ़ें, चाहे शाम को पढ़ें, कभी भी पढ़ें, आपके अनुसार अपने अनुसार टाइम टेबल बनाएं। जिसका भी जिस समय भी आपको ये लगे कि हाँ मैं पढ़ पाऊँगा, आपका मन माने, उसी समय आप पढ़िए साथियों, किसी दूसरे को देखकर मत पढ़िए। और कोई साथी ऐसा है भी, जैसे हम ये मानते हैं कि हमने बहुत मेहनत की फिर भी लगे नहीं, हमारा भाग्य साथ नहीं दे रहा, तो साथियों भाग्य भी होता है, ऐसी बात नहीं है कि भाग्य नहीं होता, होता है, लेकिन भाग्य उन्हीं का साथ देता है जो पूरी मेहनत करते हैं और उसके बाद भी रह जाते हैं साथियों, तो वो कुछ अच्छा ही होता है, जो होता है अच्छा ही होता है, उसको बाद में कोई बड़ा परिणाम ही मिलता है। जैसे अभी मेरा, मैंने तैयारी तो तीनों भर्ती की की थी, वैसे पूरा समर्पण तो मैंने फर्स्ट ग्रेड को दिया था, सबसे लंबा समय भी उसको दिया था, लेकिन उसके बाद जैसे क्रम से होती गई, फिर मैंने सेकंड ग्रेड को दिया एक डेढ़ महीना, क्योंकि पंद्रह अक्टूबर को मेरी प्रथम पे फर्स्ट ग्रेड का EXAM हो गया था, बाईस दिसंबर को सेकंड ग्रेड का था, तो मैंने एक महीना बीस दिन उसको भी दिया, उसमें भी मैंने पूरी जी जान लगाई थी साथियों, इस कारण मेरा डबल में हुआ था और अभी फाइनल में मेरा रह गया। मैं जो रिजर्व लिस्ट आई है उसमें मेरा रोल नंबर है साथियों, लेकिन फिर थर्ड ग्रेड में भी समय बचा था दिसंबर के बाद, जैसे जनवरी सब फरवरी, छब्बीस फरवरी को था वो EXAM थर्ड ग्रेड का, तो साथियों उसको भी मैंने समय दिया था बहुत अधिक, लेकिन मेरा उसमें नहीं हुआ। जैसे थर्ड ग्रेड का EXAM तो सबसे बाद में हुआ था, लेकिन उनको नियुक्ति सबसे पहले मिली थी, तो मुझे बहुत सारे साथी ऐसे थे जिनका तीनों में हुआ था। और जब मैं सेकंड ग्रेड की डीवी के लिए गई अजमेर, तो वहाँ बहुत सारी लड़कियाँ आई हुई थी जिनको थर्ड ग्रेड में नियुक्ति मिल चुकी थी। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा तो थर्ड ग्रेड में ही नहीं हुआ, आ, आगे क्या होगा, डबल में तो हो गया फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में, लेकिन फाइनल का क्या पक्का है कि हो ही जाएगा। और ये देखो थर्ड ग्रेड में लग गई, इनको नियुक्ति भी मिल गई साथियों, लेकिन मेरा फर्स्ट ग्रेड में हो गया। तो ये है कि हम जब हमें हमारा मन इतना उतना उतावला हो जाता है कि हम सब्र नहीं कर पाते बिल्कुल भी। तो सब्र सब्र करना सीखिए साथियों, धैर्य बनाए रखिए। अगर आपका किसी कारणवश पूरी मेहनत करने के बाद भी नहीं हो रहा है तो ज़रूर आपके जीवन में कुछ अच्छा लिखा है भगवान ने। भगवान साथियों सच्चे व्यक्तियों की परीक्षा ज़रूर लेता है, लेकिन उनका कभी साथ नहीं छोड़ता, ये बात तो तय है साथियों। और परीक्षा वो तभी लेता है जब उसको पता होता है कि हाँ मेरा ये भक्त इस परीक्षा को पास कर जाएगा, वरना पा वो यही देखना चाहता है कि अगर इसको मेरे पर विश्वास है तो कितना है, इसका विश्वास कब डगमगाता है। तो आप महसूस करना साथियों, भगवान कभी भी देख लेना, आप अपने आसपास नज़र फैलाकर सच्चे और अच्छे व्यक्तियों का साथ हमेशा देता है, उनका साथ नहीं छोड़ता साथियों। कहने को भले ही हम कह देते हैं कि ज़माना ऐसा है, बुरे व्यक्तियों का अच्छा होता है और अच्छों का बुरा होता है, नहीं साथियों, अच्छों का अच्छा भी होता है और बहुत अच्छा होता है जब होता है तो। और परीक्षा लेता है तो भगवान इसीलिए लेता है, अपने भक्त को और मजबूत करने के लिए परीक्षा लेता है। तो साथियों बिल्कुल ये ना सोचें कि हमारी भगवान सुन नहीं रहे हैं, सुनेंगे वो आपकी भी ज़रूर सुनेंगे। बस आप तो सच्ची श्रद्धा से उनके प्रति सच्ची श्रद्धा रखिए और साथियों अपनी मेहनत पूरी करते रहिए और अपने मन के ये बहाने बनाने बंद कीजिए साथियों।
फिर आप आराम से कोई भी परीक्षा सफल कर पाओगे। बस आप अपने मन को ये समझाने का प्रयास ना करें कि आप रह गए तो क्यों रह गए। आप तो ये सोचें कि लोग मुझे ताने मार रहे हैं, मैं रह गया तो मेरी कमी है इसमें। अपनी कमी को स्वीकार करें और इस बार मैं इस कमी को पूरा करूँगा और अधिक मेहनत करूँगा। बहुत अच्छी रैंक के साथ इस बार मैं सफल हो जाऊँगा। ये सोचें साथियों, ये ना सोचें कि लोग ताने मार रहे हैं और जो लग गए वो उनके पीछे के कारण ना खोजें साथियों कि वो क्यों लग गए। बस आप तो ये सोचें कि आपकी मेहनत में कहीं कमी रह गई है, इसलिए आप रह गए। इस बार आप इस मेहनत, आप अपनी पूरी मेहनत करेंगे और इस कमी को पूरा करके सफल हो जाएंगे। बस यही सोचें साथियों। एक दिन और बचा है, 2024 आ जाएगी। आप तो अभी से 2024 की शुरुआत से ही साथियों एक संकल्प ले लीजिए कि 2024 में आपको सफल होना ही है। नई साल के साथ नई उम्मीदें और नया सवेरा आपके जीवन में आए साथियों। यही दुआ करती हूँ भगवान से कि भगवान आपको 2024 में आपकी हर मनोकामना पूर्ण करे। तो आज की वीडियो में इतना ही साथियों, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।